हे गाइस, तो आज मेरा Banaras में दूसरा दिन है और आज तो अमित भी आ गया है Banaras. तो और सोचा हमने कि Banaras से कुछ मम्मी के लिए भी ले लिया जाए, क्योंकि Banaras की साड़ियाँ बहुत फेमस हैं। तो एक Banarsi saree पसंद करने चल पड़े हम लोग दुकान में, लेकिन वहाँ जाने के बाद दिक्कत ये हुई कि वो ऐसी ऐसी साड़ियाँ दिखाने लगे कि अब हमारे बस की नहीं थी भाई कि कौन सी अच्छी है, किसको मतलब सेलेक्ट किया जाए और किसको रिजेक्ट किया जाए। बहुत मुश्किल हो रहा था। फिर याद आया व्हाट्सएप पे फ़ोटो शेयर करो, और वहाँ से फिर अपनी बहन की हेल्प से हमने साड़ी पसंद की। क्योंकि यार शुक्र है व्हाट्सएप है, वरना वरना तो आप समझ ही सकते हो ना, आज भी अपने दोस्तों को फ़ोटो भेजते हो या आप अपनी महिला <laughs> मित्र को फ़ोटो भेजते हो कि देखना ज़रा ये ऐसा है, ये अच्छा है, वो अच्छा है। और इस तरीके से हमारी शॉपिंग कंप्लीट होती है। इसके बाद हमें चाहिए था एक Hotel जिसमें हम एक रात स्टे कर सके। इसके बाद फिर हमें नेक्स्ट डे तो चले ही जाना था बाहर। तो फिर हम लोगों ने एक Hotel ढूंढा जो घाट के पास हो, ताकि हम घाट आसानी से जा सके शाम के टाइम पे। और ये अमित भैया हैं <laughs> मुस्कुराते हुए। और चलिए अपने रूम के अंदर चलते हैं और इसके बाद फिर देखते हैं कि हमारा <laughs> रूम कैसा है। तो हमारा जो रूम था वो बहुत बड़ा तो नहीं था, छोटा सा था, लेकिन हाँ मेरे रूम से तो बड़ी मेरे रूम की खिड़की है, क्योंकि इसमें जैसे मैं खिड़की खोल रहा हूँ तो मुझे लग रहा है कि <laughs> जितनी खिड़की अधिक खुल रही है उससे छोटा मेरा रूम है, और खिड़की से मैं सीधे बाहर। अरे बाप रे, ये तो कुछ ज़्यादा ही बड़ा रूम है और रूम की खिड़की है। तो ऐसा है कि अमित बोल रहा है कि वो लिफ्ट से जाना आना नहीं करेगा और ना ही सीढ़ियों से, वो खिड़की से ही नीचे जाना आना शुरू करेगा। और खिड़की इतनी बड़ी है कि अगर मैं अमित को यहाँ से नीचे फेंक दूँ तो अमित सीधे Banaras की गलियों में, बहुत टाइम बचेगा। तो इसके बाद अब हम जाएंगे Kashi Vishwanath temple और वहाँ देखते हैं कि वहाँ कैसा माहौल है। और उसके बाद फिर हम सासाराम भी जाने वाले हैं जो अमित का गांव है। तो एक लास्ट बार मैं खिड़की से बाहर निकल के देख लूँ सब ओके तो है, सब ठीक है। तो इसके बाद अब हम लोग जाएंगे Kashi Vishwanath temple जो कि दर्शन करने। और एक चीज़ है कि Kashi Vishwanath temple में आपको मोबाइल फ़ोन, कैमरा कुछ भी अलाउड नहीं है, तो उसके अंदर की या बाहर की फ़ोटो खींचना मेरे लिए नामुमकिन सा था। वैसे भी बहुत पुलिस वाले थे उधर, उन्होंने अलाउड नहीं किया। कुछ कंस्ट्रक्शन का भी काम चल रहा था शायद इन कारणों से या पता नहीं, इसलिए हमें अंदर की फ़ोटोग्राफी अलाउड नहीं थी। इसके बाद फिर जो सबसे जो ज़रूरी है वो टिक्का। पता नहीं क्यों जब भी मैं Banaras गया हूँ मुझे लगता है कि ये सबसे बेस्ट पार्ट है यार। और दो मिनट का जो कंसंट्रेशन बढ़ जाता है ना, बहुत मज़ा आता है इसमें। और मैं तो सोचा फर्स्ट डे ही कराऊंगा, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे पंडित जी दिखे नहीं। उसके बाद फिर अमित ने भी कराया और मेरे टिक्का से ज़्यादा उसका जो तिलक था वो ज़्यादा सही था। इसके बाद फिर हम गए गंगा के किनारे, थोड़ी देर खड़े रहे, देखे, लेकिन रात में ऐसा लगता है कि ज़्यादा मज़ा है घाट पे दिन के कंपैरिजन में। इसके बाद फिर कुछ चटपटा हो जाए, जो कि D L W गए हम, वहाँ से वहाँ से हम लोगों ने चाट खाया, समोसा चाट, बहुत टेस्टी था। और thank you Sudhir और thank you अभिषेक ले जाने के लिए हमें। और और क्या कुछ नहीं, खाने दो मुझे। और फिर समोसा चाट के बाद अमित ने बोला उसे छोला भटूरा खाना है, तो पता नहीं वही शायद कई बार उसके पास गया था, उस ठेले वाले के पास। तो फिर हमने वहाँ पे मस्त छोले भटूरे खाए, मस्त था, मज़ा आ गया, मतलब गर्मा गर्म street food. और फिर उसके बाद हमने, उसने ही बताया कि आप जो पहलवान की लस्सी है वो लस्सी ट्राई करो, मस्त है वहाँ भी। तो फिर हम लोग चले गए फिर लस्सी पीने के लिए। और लस्सी लस्सी के बारे में क्या कहूँ, इतनी फ्रेश थी और उसमें जो उन्होंने जो मलाई डाला था ना ऊपर में खोआ टाइप्स, वो लाजवाब था यार, देख के मुंह में पानी आ रहा था, बहुत यम और बहुत ही फ्रेश। तो इसके बाद मुझे लग रहा है कि मुझे अपना वेट चेक कर लेना चाहिए, जो कि कितना है, सिक्सटी थ्री, बस सिक्सटी थ्री ही है। तिरसठ बहुत कम है यार, तिरसठ के लिए डाइट वाइट की ज़रूरत नहीं है। चलो चलते हैं टेस्ट ऑफ Banaras चाय वाले के पास, जो कि बहुत ही कड़क चाय पिलाता है। और फिर चाय पीने के बाद हमारे लिए अरिजीत और जानी की लाइव परफॉर्मेंस है घाट पे ही, जो कि हमें अटेंड करना है। तो चलिए चलते हैं फिर घाट की तरफ, जहाँ पे रोज़ मतलब ऑलमोस्ट डेली आपको वहाँ पे ऐसे ग्रुप मिल जाएंगे जो वहाँ पे गाना गाते हैं गिटार विटार के साथ, तो आप एंजॉय करोगे। तो चलिए परफॉर्मेंस देखते हैं उनकी, बस शुरू ही होने वाली है, तो शुरू हो गई है। और आप भी एंजॉय करो और कमेंट में बताना कि आपको इनकी परफॉर्मेंस कैसी लगी। और इनकी जो एक और अच्छी बात है कि अगर आपको कोई अपना गाना प्ले करवाना है उनसे, आप आप चाहते हो कोई आपका वो गाना गाए, तो अगर आप उनसे बोलोगे तो आपके लिए वो भी गाना गा देते हैं। तो मज़ा आता है यार, आप अपनी फैमिली के साथ या फिर अपने दोस्तों के साथ वहाँ पे बैठ के एंजॉय कर सकते हो, चाय पी सकते हो, चाय की चुस्की के साथ उनकी परफॉर्मेंस का मज़ा ले सकते हो।
तेरा हो जाऊं, मैं किसी और का हूँ फिलहाल, मैं किसी और का हूँ फिलहाल, तेरा हो जाऊं, कि तेरा हो जाऊं।
तो इनके बहुत सारे गाने सुनने के बाद हम लोग आगे की तरफ बढ़े और घाट पे ही किसी लड़की ने रंगोली बनाई थी। बहुत अच्छी रंगोली यार, मतलब इतने बड़े एरिया में रंगोली बनाना। मैंने उस लड़की को इंस्टाग्राम पे मैसेज भी किया था, मतलब उसकी तारीफ़ के लिए, उसने रिप्लाई भी दिया। बहुत अच्छी रंगोली थी उसकी। और मतलब लोग आ रहे थे उसकी रंगोली के सेल्फी ले रहे थे, फ़ोटो खींच रहे थे। मतलब बहुत ही बड़े एरिया में बनाना, मतलब यार लड़कियों के लिए तो ये आम बात है, बट सबके बस की बात नहीं है। फिर हम लोगों ने वहाँ से सोचा कि अब Kashi Vishwanath temple जो B H U के कैंपस में है वो देखने चले। तो फिर हम लोग अब B H U के कैंपस में गए, पर जब हम वहाँ पहुँचे तो हमें मालूम पड़ा कि मंदिर जो है वो शाम के साढ़े सात बजे के बाद बंद हो जाता है। तो फिर अब हम अंदर तो जा नहीं सकते थे और उसके बाद फिर हम वहाँ से चले आए। और B H U का पूरा कैंपस भी पूरा खाली था, एकदम सन्नाटा, क्योंकि कोरोना के कारण वहाँ के स्टूडेंट्स घर चले गए हैं। इसके बाद फिर हम Banaras की गलियों में यूं ही भटकते रहे इधर उधर। और फिर हमने सोचा कि और क्या एक्सप्लोर करने लायक जगह है, तो फिर हमारे पास टाइम भी कम था, हमें वहाँ से निकलना भी था, तो इसलिए हमने सोचा कि अब रहने दिया जाए, दोबारा भी तो फिर कभी आना होगा Banaras, इसलिए हमने अब बस किया। हमने सोचा कि अब बस आज के लिए इतना ही, और बाकी मैंने जो घूमा है उसके अलग से सिनेमैटिक वीडियोस में ज़रूर डालूंगा। और एक और चीज़, अगर आपको मुझे कोई सजेशन देना है तो आप मुझे कमेंट के थ्रू सजेशन ज़रूर देना।
यार बहुत मज़ा आया Banaras घूम के। और Banaras की जो नाइट लाइफ है ना, मीन्स गलियों में जो रोशनी है, छोटी छोटी गलियों में जो रोशनी है, उसमें एक अलग अलग तरह का मज़ा है उसमें, उन गलियों में। Banaras की गलियां और जो लोग कहते हैं ना बहुत सुंदर है, सच में बहुत सुंदर है Banaras की गलियां। और जितने भी घाट हैं, जो लोग हैं बैठ के जो टाइम पास कर रहे हैं, वो उन, उनके लिए तो मतलब जिन जो यहाँ के लोकल है उनके लिए तो यार ये वरदान ही है। अब हमारे इधर घाट नहीं है, गंगा नहीं है, गंगा होती तो हम भी उधर जाते शाम को बैठ के और अपने सारे गमों और दुखों को भुलाते वहाँ पे बैठ के। यहाँ के जो लोकल हैं उनके लिए सही है, शाम को निकले गए घाट, घाट जाने के बाद बैठ के दोस्त हो, गर्लफ्रेंड हो, कोई भी हो, बैठ के मस्त अपना टाइम पास किए और फिर घर गए, चाय पिए। Banaras घाट पे तो चाय एक से एक चाय वाले हैं वहाँ पे। और अब किधर जाना है?
Is this is this I think ये है, यही है।
यही है गली।
हाँ।
तो ये हमारी आज की आखिरी रात है Banaras में। यहाँ से खाना पैक करा के Hotel जाना है, वहाँ पे खा के और खा के बस सो जाना है, उसके बाद कुछ करना नहीं है। और दोबारा। तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने अपने साइड से आपको Banaras, मतलब डिजिटली आपको Banaras दिखाने की कोशिश किया है। जो चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस की वो आपको भी कराई। हाँ, थोड़े से फ़र्क ज़रूर होंगे आपके और मेरे एक्सपीरियंस में, क्योंकि मैंने सारे मोमेंट को जिया और आपने बस देखा है, यही फ़र्क है। बाकी अच्छा है Banaras, मज़ा है। <laughs> तू तो कई बार आया है Banaras. हाय फ्रेंड्स <laughs> बोलो हाय। बहुत ठीक है। तो मेरी तरफ से ये था वर्चुअल Banaras, नहीं गलत, घाट घूमने।
हम आएंगे तो तुमको वीडियो बना मेरा फोन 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 फोन
और ना यार तुम बोलने नहीं देता है, एक तो इतना हिम्मत करके इंसान बोलता है।
वो
मेरा फ़ोन मेरा फ़ोन क्या करेगा अपना फ़ोन लेके?
कुछ नहीं।
क्या बोल रहे थे फिर? जो भी बोल रहे थे, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।